Hello and welcome to Filmy Express. Well दोस्तों, आखिर mukesh ambani ने किस तरह सरेआम कर दी और किसी की नहीं बल्कि इंडिया के सबसे बड़े कॉमेडियन kapil sharma की बेइज्जती। आखिर क्यों उस दिन को याद करके आज भी फूट फूट कर रोते हैं kapil sharma, जबकि थी इंडिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन मिस्टर ambani ने उनकी खुलेआम बेइज्जती। दोस्तों, ये खबर बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से, लेकिन उससे पहले चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें। वेल दोस्तों, आपको बता दें इंडस्ट्री के जाने माने बड़े कॉमेडियन हैं kapil sharma। उनके जितने भी जोक्स होते हैं वो टीवी पे हमेशा ही सुपरहिट होते हैं। लोगों को कपिल के जोक्स बहुत ज़्यादा गुदगुदाते भी हैं। लेकिन एक बार हरभजन सिंह ने मुंबई इंडियंस के लिए होने वाले शो में kapil sharma को बुलाया था। kapil sharma इस शो को होस्ट करने के लिए और अपनी कॉमेडी का जलवा दिखाने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड भी थे। कपिल ये मान रहे थे कि ये इनके लाइफ में एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। लेकिन दोस्तों, उस शो में ज़्यादातर बड़े-बड़े नामी-गामी लोग आए थे, जैसे कि सचिन तेंदुलकर, nita ambani और साथ ही साथ mukesh ambani जैसे कई इंडस्ट्रियलिस्ट और दिग्गज लोग। ऐसे में हर कोई जानता है कि kapil sharma जितने भी जोक्स क्रैक करते हैं वो मोस्टली गरीबी के ऊपर होते हैं और मिडिल क्लास लाइफ को एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, और इसीलिए मोस्ट ऑफ द ऑडियंस को बहुत ज़्यादा इसमें मज़ा आता है। लेकिन उस जगह पर सारे के सारे अमीर लोग थे जिनको पता ही नहीं कि गरीबी और मिडिल क्लास लाइफ में क्या होता है। इसीलिए कपिल के एक भी जोक पर वहाँ कोई भी नहीं हंसा। हर कोई चुपचाप कपिल का चेहरा देखता रह गया और वो उनकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा फ्लॉप शो साबित हुआ। दोस्तों, हरभजन सिंह ने खाना खाते वक्त कपिल को इस बात का ताना भी मारा था। आप क्या कहेंगे, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।